Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. सबसे पहले आज आप सभी को महाशिवरात्रि पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Mahashivratri to all of you. तो आज त्यौहार है तो कुछ अच्छा करना चाहिए। बर्थडे होता है या मैरिज एनिवर्सरी होती है तो भी आपको कुछ अच्छा करना चाहिए, किसी की हेल्प करनी चाहिए या प्लांट्स लगाने चाहिए। तो ऐसे ही मोटर रिक्शा पे कुछ ये प्लांट्स आए थे तो हमने सोचा आज एक प्लांट लेते हैं। काफ़ी दिन हो गए हैं, बहुत दिन से कोई नया प्लांट गार्डन में ऐड नहीं किया है। यहाँ पर ज़्यादातर सीजनल प्लांट्स थे, जैसे कि ये आइस प्लांट जिसको मेसेम्ब्रियंथेमम भी कहते हैं, वर्बीना, डायंथस, केल, पिटूनिया, ये सभी हम सीड से ग्रो कर लेते हैं और सभी प्लांट्स हमारे पास हैं। ये गजानिया है जो कि हमारा भी अभी कलियां दे रहा है प्लांट, जल्दी ही फ्लावर्स देगा तो आपसे शेयर करेंगे। और इसमें ये शिवली यानी हरश्रृंगार, क्रोटन, फाइकस, ये प्लांट्स हैं और इनमें ज़्यादातर प्लांट्स हमारे पास हैं। तो ये जो सीजनल प्लांट्स हैं अब तो इनका टाइम जा चुका है क्योंकि फर्स्ट मार्च हो चुका है, एक मार्च लगभग आ गया है, तो अब इनका सीज़न ख़त्म होने को है। जाते जाते ही ये जो प्लांट्स हैं ये कुछ फ्लावर्स देंगे तो इनको लेना बेकार है। कनेर है जो कि पिंक कलर का कनेर, ओलियंडर हमने कटिंग से ग्रो करना बताया है। पॉट्स थे तो पॉट्स अभी हमें फ़िलहाल नहीं चाहिए क्योंकि ग्रो बैग से ही काम चल गया है और ग्रो बैग्स में जो प्लांट शिफ्ट किए हैं उनके जो पॉट्स खाली हुए हैं उनमें अब हम प्लांट्स लगा सकते हैं। तो फिर भी काफ़ी ढूंढने के बाद, क्योंकि सारे प्लांट्स जितने भी उसमें थे वो सभी हमारे पास हैं, तो एक प्लांट मिला है जो कि हमारे पास नहीं था। तो ये है एक एवरग्रीन प्लांट जो कि ज़्यादातर हमेशा हरा भरा रहता है। सर्दियों में कुछ पत्तियां कम हो जाती हैं और फ्लावर्स भी थोड़े से कम हो जाते हैं, लेकिन फिर भी ये हर मौसम में फ्लावर्स देता रहता है। तो ये प्लांट है हमेलिया, जिसको फायर बुश भी कहते हैं, स्कारलेट बुश भी कहते हैं, हमिंग बर्ड बुश भी कहते हैं और ये रेड हेड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें रेड कलर के फ्लावर्स आते हैं। और वो कुछ कुछ इक्सोरा प्लांट आपने देखा होगा उसकी तरह होते हैं, लेकिन वो इक्सोरा के फ्लावर्स खिल जाते हैं, इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो खिलते नहीं हैं, थोड़े से ही खुलते हैं। जैसे कि आपने फाउंटेन ग्रास के फ्लावर्स देखे हैं कुछ कुछ वैसे ही, लेकिन ये गुच्छे में खिलते हैं तो काफ़ी प्यारे लगते हैं, इसीलिए इसको रेड हेड कहा जाता है। तो इस तरह से आज ये प्लांट हमें शिवरात्रि के दिन मिला है, तो इसको हम जल्दी ही पॉट में शिफ्ट करेंगे। और अभी इनकी लीव्स जो हैं उनको इंसेक्ट ने खाया हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, अब आने वाला जो मौसम है वो ग्रोथ का है। और देखिए इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, अब आने वाले मौसम में ये हमें फ्लावर्स देगा। तो ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, सीड से भी ग्रो हो जाता है, इस पर सीड्स भी बनते हैं, लेकिन कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान है क्योंकि सीड वाला प्लांट आपको लेट फ्लावर्स देगा, लेकिन कटिंग से जब आप इसको ग्रो करते हैं आपको तुरंत इस पर फ्लावर्स मिल जाते हैं। तो जो इसकी डेड ब्रांचेज हैं इनको कट कर देंगे और इसको नए पॉट में शिफ्ट करेंगे, पॉटिंग मिक्स तैयार करके। और इन्होंने पॉली बैग में लगाया हुआ है और पानी इसमें ज़्यादा है, मॉइस्चर ज़्यादा है, तो इसमें देखिए रूट्स भी बाहर आने लगी हैं जो इसमें कट लगाए जाते हैं ड्रेनेज होल के लिए। हमारे यहाँ पर ये फोर्टी रुपीज़ में हमें मिला है, हो सकता है आपके यहाँ ये कम या ज़्यादा प्राइस में भी मिल जाए, तो अपने यहाँ की नर्सरी में ज़रूर सर्च कीजिए और इसको जब हम ग्रो करेंगे तो आपसे शेयर करेंगे। Thank you.